Good morning class second. बच्चों, सब्जेक्ट है आपका English one. So please open your English one book. और इसमें जैसा कि हम लोग क्या कर रहे हैं, रिवीजन कर रहे हैं। रिवीजन में हम टेस्ट ले रहे हैं, ठीक है। तो इसमें देखते हैं आज आपका क्या टेस्ट होने जा रहा है। तो देखिए, आज मैं आपको देने जा रही हूँ पेज नंबर 59 और इसमें है आपका fill in the blanks with the correct E R form of the adjective. एक ब्रैकेट देख रहे हैं आप, इस ब्रैकेट में आपको क्या दिए गए हैं, एडजेक्टिव दिए गए हैं। उन एडजेक्टिव्स को हमने क्या करना है, यूज करना है। उनमें हमने करेक्ट ई आर फॉर्म, हमने उसको करना है ई आर फॉर्म करके बनाना है। तो उसको हमने फिर कहाँ लिखना है, खाली जगह पे लिखना है। यहाँ पे जैसे ब्लैंक दिया है, तो देखते हैं आपका टेस्ट। फर्स्ट है Sonu is dash then Monu, ठीक है। मैं एक आपको बता देती हूँ, बाकी आप अपने आप करिए। Sonu is dash then Monu, bracket में हमें दिया है tall, T A L L tall, tall means लंबा, ठीक है। तो इसमें है सोनू इज देन मोनू, तो हमें दिया है टॉल, तो हमने टॉल के साथ लगानी है ई आर फॉर्म, तो बन जाएगा Sonu is taller than Monu. Okay, second, wood is dash than paper, bracket में दिया है हार्ड, हमने उसमें क्या करना है, ई आर फॉर्म ऐड करनी है और उसको खाली जगह पर लिखना है। थर्ड है who is dash Sonam और सजीली, ब्रैकेट में दिया है टॉल, हु इज टॉल के साथ भी क्या लगेगी, ई आर फॉर्म लगेगी। तो आप देखिए उसमें आप बनाएँगे उसको और लिखेंगे। फोर्थ है mouse is dash than an elephant, bracket में दिया है हमको स्मॉल। ओके, फिफ्थ है the night is dash then day, हमें ब्रैकेट में दिया है कोल्ड, तो उसमें क्या लगना है, ई आर फॉर्म लगनी है, ठीक, और उसको हमने लिखना है खाली स्पेस पे। तो ये है आपका काम, तो इसे आपने करना है अपनी कॉपी में, ठीक है, और इसे अच्छी सी राइटिंग में करिए बिना चीटिंग के, और समझते समझते करेंगे आप। और जब आप काम कर लेंगे उसके बाद आप एक, एक बार इसको क्या करेंगे, क्रॉस चेक करेंगे कि आपने ये सही किया है, और अगर आपका कहीं पे भी मिस्टेक होगी तो आप उसको क्या करेंगे, करेक्शन करेंगे, ठीक है। तो बच्चों आज है ट्यूसडे, वेडनेसडे जो है आपका वीडियो ऑफ रहेंगे, क्योंकि वेडनेसडे का दिन जो है हम आपको क्यों दे रहे हैं? प्रिपरेशन के लिए, ठीक है। और थर्सडे को आपका क्या है? हॉलीडे है, क्योंकि उस दिन शिवरात्रि है। तो वेडनेसडे और थर्सडे का दिन जो है आपके लिए एग्ज़ाम प्रिपरेशन के लिए क्या किया जा रहा है? वीडियो के लिए ऑफ किया जा रहा है। तो इन दो डेज़ में आपने क्या करना है, आपको शेड्यूल भेज दिया गया है व्हाट्सएप पे। तो जो भी आपका पेपर ट्वेल्थ को आपका जो भी एग्ज़ाम है आप उसकी क्या करेंगे? तैयारी करेंगे, ठीक है। जितना आपने रिटर्न वर्क किया है उसको आप रिवाइज करिए, जो भी आपका सिलेबस दिया गया है उसको आपने क्या करना है? लर्न करना है, ओके। तो ऑल the best, exam में आप अच्छा करें, अच्छे मार्क्स लाएं और बिना चीटिंग के आप करें, आपसे उम्मीद है, ठीक है। और अच्छी राइटिंग में लिखिएगा, ठीक। ऑल द बेस्ट बच्चों।